बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके साथ Beef kofta curry की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। सबसे पहले 250 ग्राम चना बोटी ले लेंगे और उसको कुकर में ऐड करेंगे। आप 50 ग्राम धुली हुई भीगी हुई चने की दाल इसमें ऐड करेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, कुछ खड़े गरम मसाले जिसमें लौंग दो से तीन, दो से तीन काले मिर्ची और एक छोटा सा दालचीनी का टुकड़ा और बिल्कुल थोड़ा सा जावित्री ऐड करेंगे। अब इसमें ऐड कर देंगे नमक। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप नमक ऐड कर दे दे। मैं यहाँ पर आधा टीस्पून ऐड कर दूँगी। लाल मिर्च पाउडर आधा टीस्पून ऐड करेंगे क्योंकि ग्रेवी में भी हम इसमें रेड चिली पाउडर डालने वाले हैं। थोड़ा सा ऐड कर देंगे गरम मसाला पाउडर और एक छोटी सी प्याज को मोटा मोटा कट करके ऐड कर लेंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और दो सीटी ले लेंगे ताकि ये अच्छे से गल जाए और फिर इसको हम ठंडा करके पीस लेंगे। अब मसाला बना लेते हैं। तो यहाँ पर पैन में मैंने थोड़ा सा ऑयल को गर्म करने रख दिया है। अब इसमें दो मीडियम साइज़ की प्याज, एक छोटा सा टमाटर और बिल्कुल थोड़ा सा आ, मैंने ले लिया है आ, गीला नारियल, वो ऐड करेंगे। तो पहले प्याज टमाटर को हम अच्छे से भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें फिर गीला नारियल जो है वो ऐड करेंगे। आप चाहे तो सूखा नारियल भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से इसको चलाते हुए भून लेना है ताकि प्याज का टमाटर का अच्छे से पानी छूट जाए और ये पूरा अच्छे से भून जाए। तो पाँच से सात मिनट लगेंगे इसको अच्छे से भूनने के लिए। अभी आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो चुका है, टमाटर भी सॉफ्ट हो चुके हैं, उसकी स्किन निकल रही है अपने आप ही। और जो नारियल था उस पर थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का स्पॉट्स आ चुका है। तो बस इसको अब ठंडा कर लेंगे, अदरक लहसुन डाल के इसको पीस लेंगे। अब यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई को गर्म करने के लिए रख दिया है। इसमें ऐड करेंगे कुकिंग ऑयल। ऑयल यहाँ पर आप थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करना। तो मैं यहाँ पर तीन से चार चम्मच ऑयल को गर्म कर लूँगी। इसमें ऐड करेंगे हम पीसा हुआ मसाला जो कि प्याज टमाटर और नारियल का मसाला है। ऑयल अच्छे से गर्म हो जाने के बाद हम ये मसाले को इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। क्योंकि प्याज टमाटर को हमने पहले से भून लिया था इसलिए मसाले को भूनने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, जल्दी से मसाला जो है वो हमारा भून जाएगा। अब मैंने बिल्कुल इसमें एक टी टेबल स्पून पानी ऐड किया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और ढक के रखेंगे पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट हो चुके हैं, ऑयल कितना अच्छे से सरफेस पे आ चुका है, मसाला जो है वो ऑलरेडी हमारा अच्छे से भून रहा है। तो अब इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे दही। तो ये एक कप दही है और फेंटा हुआ दही इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें हम ऐड करेंगे पाउडर मसाले, जिसमें नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे एक छोटा चम्मच। साथ ही में ऐड कर देंगे धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच ऐड करेंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं मसाला कितना अच्छा कलर हो गया इसका और अब पूरा मसाला भी जो है वो हमारा भून गया है अच्छे से। तो अभी आप देख सकते हैं इसको बस दो मिनट के लिए हम अभी ढक कर रखेंगे ताकि मसाले का फ्लेवर जो है अच्छे से आ जाए। दो मिनट के लिए ढक देंगे बस। और यहाँ पर दो मिनट हो चुके हैं। ऑयल देख सकते हैं आप साइड से कितना अच्छे से निकल रहा है। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो पानी हम गरम ऐड करेंगे। तो आपको जितनी ग्रेवी चाहिए आप उतना पानी ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एक गिलास गर्म पानी इसमें ऐड कर दूँगी। गर्म पानी ऐड करने से इसका जो कलर है वो ख़राब नहीं होएगा और इसका टेस्ट भी और डबल हो जाएगा। तो थोड़ा सा पानी हमने एक गिलास इसमें ऐड कर दिया है गरम करके और फिर इसको अच्छे से उबाल आने देंगे और ढक कर रख देंगे इसको पाँच से सात मिनट के लिए बिल्कुल लो गैस पे। तभी हम कोफ्ते बना लेते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो गोश्त था वो गल चुका था, उसको हमने अच्छे से पीस लिया है इस तरीके से और इसके छोटे छोटे बॉल्स बना के हम इसको फ्राई कर लेंगे। लो टू मीडियम गैस पे इसको हमें चारों तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेना है। एक साइड जब कलर आ जाएगा तो हम इसको हल्के हाथ से टर्न कर देंगे और इसको सब तरफ से फ्राई कर लेंगे। तो अभी आप देख सकते हैं इसके एक साइड कलर आ चुका है। हल्के हल्के हाथों से इसको टर्न करते जाएंगे और सब तरफ से इसको अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि ये गोल्डन अच्छे से फ्राई हो जाए। और मीडियम गैस पे इसे फ्राई कर लेना है, वरना अंदर का जो है वो कच्चा रहेगा और फिर वो अच्छा नहीं लगता है। तो अभी आप देख सकते हैं कोफ्ते जो है वो हमारे अच्छे से फ्राई हो रहे हैं। और इस तरीके के फ्राई किए हुए कोफ्ते बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं सालन में और आप इसे इस तरीके से भी खा सकते हैं, ऐसे भी बहुत टेस्टी लगते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं चारों तरफ से इस पर अच्छे से कलर आ चुका है, कोफ्ते हमारे जो है वो फ्राई हो चुके हैं। तो ये कोफ्तों को हम निकाल लेंगे।
और इसको डायरेक्टली हम ऐड कर देंगे हमारे ग्रेवी में। ग्रेवी भी यहाँ पर हमारी अच्छे से पककर रेडी हो चुकी है। तो अब ये सारे कोफ्ते जो है हम इस ग्रेवी में डाल देंगे और तकरीबन इसको पाँच से छः मिनट तक अच्छे से लो गैस पे पका लेंगे ताकि कोफ्तों में सालन का फ्लेवर आ जाए। और ये हमारा Beef kofta curry बनकर रेडी हो चुकी है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। अल्लाह हाफिज़।